हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खीर की रेसिपी। इसे हम बनाएँगे प्रैशर कुकर में, जिसे बहुत ही झटपट बन के तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। रबड़ी का फ्लेवर जो आपको इसमें मिलेगा। तो चलिए चलते हैं हमारी आज की बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली रेसिपी की ओर। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक प्रैशर कुकर। इसमें छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ घी। इसको हम गर्म कर लेंगे। फिर मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी चावल, जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है पानी के साथ। इसको हम डाल देते हैं प्रैशर कुकर के अंदर और इसको हम हिलाते हुए लो फ्लेम में दो मिनट तक पका लेंगे, जिससे जो चावल का पानी है वो अच्छे से सूख जाए और जो घी का फ्लेवर है वो चावल के अंदर आ जाए। इससे बहुत ही टेस्टी हमारी खीर जो है बन के तैयार होगी, बहुत ही अच्छी सुगंध खीर से आएगी। तो आप देख सकते हैं पानी सारा सूख गया है और चावल जो है अच्छे से भून गए हैं। अब यहाँ पर मैंने जिस कटोरी से चावल लिए हैं एक कटोरी, उसी कटोरी से मैं तीन कटोरी यहाँ पर दूध ऐड करूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने इसी कटोरी से मेज़र किया है चावल और दूध को। वो मैंने यहाँ पर दूध ऐड कर दिया है। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और ढक्कन लगा के हम इसको पका लेंगे। जिस तरह से फ्रेंड्स हम चावल पकाते हैं उसी तरह से हम हाई फ्लेम में एक सीटी लगा लेंगे इसको ढक्कन लगा के और उसके बाद लो फ्लेम में दो मिनट तक इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक हमारे चावल पक रहे हैं, मैंने यहाँ पर ले लिया है दूध, 1 लीटर दूध लिया है मैंने। ये पहले से उबला हुआ दूध है, साथ ही मैंने जो इसके ऊपर मलाई थी वो भी ले ली है। इसको हम अच्छा सा उबाल आने तक पका लेंगे, जिससे कि दूध जो हमारा थोड़ा गाढ़ा भी हो जाएगा। इससे बहुत ही जल्दी हमारी खीर बन के तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी भी बनेगी। रबड़ी वाला फ्लेवर जो है इसमें आएगा। तो दूध हमारा अच्छे से उबल चुका है। अभी हम देख लेते हैं चावल। चावल हमारे अच्छे से पक गए हैं, आप देख सकते हैं। इसमें अभी डाल देते हैं हम जो दूध हमने गर्म करके रखा है उसे। दूध मैंने ऐड कर दिया है। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। दो मिनट तक हम इसको इसी तरह से उबलने के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छी तरह से चावल और दूध जो है मिक्स हो जाएँगे। मैंने यहाँ पर ले लिया है Kesar वाला दूध। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इसको चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो आप देखिए खीर हमारी बहुत ही अच्छी तरह से बन के तैयार हो गई है। अभी यहाँ पर मैंने डाल दिए है दो चम्मच कोकोनट पाउडर, साथ ही मैंने काजू और बादाम थोड़े से कट करके लिए हैं और मैंने 4 tablespoon यहाँ पर चीनी ऐड की है। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, एक मिनट तक इसको पकने देते हैं। साथ ही मैंने थोड़ी सी सौंफ यहाँ पे ली है। इसका फ्लेवर जो है मेरे बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है खीर में, इसलिए मैंने इलायची की जगह इसका यूज़ किया है। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आप देखिए हमारी खीर जो है बहुत ही अच्छी तरह से और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो गई है। मैंने थोड़े से कटे हुए बादाम से इसको गार्निश कर दिया है। तो आपने देखा कितनी जल्दी से हमारी खीर बन के तैयार हो गई है। आप भी फ्रेंड्स इसे ज़रूर बनाइए और इन्जॉय कीजिए। Bye bye.